हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बेल्ट वाले astar blouse की कटिंग बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप इसे कटिंग कर सकते हैं डीप गले में। तो ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों ये मैं आपको डायरेक्ट कपड़े पे बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसे कटिंग कर सकते हैं और कैसे आप इसे बनाएंगे। तो ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो नीचे कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको ये बताते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ, ये कॉटन वाला कपड़ा है आपका, ठीक है, कॉटन blouse का, तो इसे हम अलग रख देते हैं। ये हमारा अस्तर है और उससे पहले हम आपको दिखा देते हैं नाप। तो यहाँ पे दोस्तों आप ध्यान से देखेंगे, लंबाई इस blouse की होगी तेरह इंच, डॉट लेंथ है जिसे हम डॉट पॉइंट भी कह सकते हैं, वो हमारी नौ इंच पे होगी। चेस्ट हमारी चौंतीस इंच की तैयार है, अभी मैं आपको तैयार का हिसाब बता देता हूँ कितना होगा। कमर हमारी अट्ठाईस इंच होगी तैयार। साइज जो हमारी बाजू की साइज है वो है पाँच इंच की लंबाई, साढ़े दस इंच की गोलाई। तीरा इसमें तेरह इंच का हमने बॉडी से मेजरमेंट नापा हुआ है। नेक यानी कि गला, फ्रंट नेक छः इंच, बैक नेक आठ इंच। अब दोस्तों इसमें belt Blouse है हमारा, तो पहले आपको मैं चेस्ट चौंतीस का हिसाब बता देता हूँ। दोस्तों इसकी जो चेस्ट नापी थी बॉडी से वो थी बत्तीस इंच, इसमें हमने प्लस दो करा क्योंकि हमारा बैक गला आठ इंच है, इसमें बैक गले डीप के हिसाब से होता है। तो यहाँ पे हम दो प्लस करते हैं तो हमारा यहाँ पे नाप हो जाता है चौंतीस। तो चौंतीस नाप से कैसे कटिंग करनी है तो इस वीडियो में आप ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैंने अस्तर को प्रेस लगा दिया और यहाँ पे किनारे वाली जो फोल्ड है ओपन वाली वो हमने अपनी साइड में रखी है। अब देखिए क्या करना होगा, सबसे पहले हम यहाँ पर डायरेक्ट कपड़े पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखें। एक निशान दोस्तों हमारा ये लगेगा, दूसरा निशान हम यहाँ तुरपाई के फोल्ड के लिए ही निशान लगा लेंगे, ठीक है। ये हमें यहाँ पे निशान लगाना है, ध्यान से देखें। अब ये निशान लगाने के बाद एक निशान यहाँ पे लगा लें। अगर आपकी किनारी में खिंचाव है तो आप किनारे को काट के हटा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लगाने जा रहा हूँ दोस्तों दो निशान, ठीक है। एक निशान से तो मैं किनारी कट करूँगा, दूसरा निशान हमारा होगा हुक हाई की पट्टी के लिए। तो ये देखिए मैंने निशान लगा दिया। तो एक निशान को तो दोस्तों हम यहाँ पे लंबाई नाप के कटिंग कर देंगे। तो सबसे पहले हम लगाते हैं लंबाई का निशान। दोस्तों blouse की जो लंबाई है वो है तेरह इंच, ठीक है। तो तेरह लंबाई है, तो यहाँ से हमें तुरपाई का फोल्ड है तो हमें साढ़े तेरह पे निशान लगाना है, प्लस इसमें पौना इंच एक्स्ट्रा बढ़ा देना है बेल्ट के जोड़ के लिए, ठीक है। तो हमारी टोटल यहाँ पे जो लंबाई आएगी वो दोस्तों आ जाएगी यहाँ पे सवा चौदह इंच, ठीक है। इस तरीके से ये तुरपाई का फोल्ड अलग है, इसमें कपड़े पे थोड़ा अलग होता है, पेपर पे अलग मसला होता है। अब यहाँ पर हम जो निशान लगाएंगे आर्मोल लेंथ का, तो इस साइज में दोस्तों जो हमारी आर्मोल लेंथ होगी वो होगी आपकी पौने छः इंच, ठीक है। दूसरा निशान होगा दोस्तों डॉट लेंथ का। डॉट लेंथ जो हम इसके अंदर रखेंगे वो हमारी नौ इंच थी, हम यहाँ पर साढ़े नौ पे निशान लगा लेंगे क्योंकि आधा इंच हमारा कंधी में दबने के बाद नौ इंच की हमारी डॉट लेंथ बिल्कुल ओके आ जाएगी। अब ये निशान लगाने के बाद इन निशानों को कर लेंगे हम इस तरीके से सीधा, ठीक है। जैसे मैं सीधा कर रहा हूँ, सीधे स्केल की मदद से इसको इस तरीके से सीधा कर लेंगे।
और दोस्तों ये जो तरीका आपको बता रहा हूँ ना, ये तरीके से मैं बहुत सालों से अपने बुटीक पे काम करता आया हूँ, काफ़ी अच्छा दोस्तों पसंद करते हैं लोग, तो आप भी एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें। अब मैं सबसे पहले यहाँ पर इस फालतू कपड़े को हटा देता हूँ जो किनारी है, क्योंकि मैं किनारे में खिंचाव होता है, टेढ़ा मेढ़ा होता है, तो मैं किनारी हटा देता हूँ। अब दोस्तों ये जो दबाव जितना बचेगा ना, आपको बनाते वक्त इतने में ही एक जो है अपनी हुकाई की पट्टी लगानी, इसे ज़्यादा नहीं लगानी। तो ये सब लगाने के बाद सबसे पहला निशान हमारी आर्मो लेंथ पे आएगा चेस्ट का, जो कि है चौंतीस। चौंतीस का एक चौथाई नाप हो जाएगा दोस्तों साढ़े आठ। यहाँ पे इंची टेप रख के साढ़े आठ का निशान लगा लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कमर पे आपको कितना निशान लगाना है, जैसे मान लीजिए हमारी कमर है इसमें आपकी अट्ठाईस इंच, ठीक है, कमर चौंतीस, सॉरी चेस्ट चौंतीस, कमर अट्ठाईस, अट्ठाईस का एक चौथाई सात इंच, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक इंच की डाट देनी है, तो हम यहाँ पे एक इंच का निशान लगा देते हैं ऐसे। और इन निशानों को कर लेंगे दोस्तों सीधे स्केल की मदद से सीधा, ये देखिए ऐसे निशान लगा लेंगे। और जितना आपको मार्जिन चाहिए बनाने में blouse के उतना निशान लगा लें। तो मैंने अंदाजे से निशान लगा लिया, आप जितना मार्जिन रखना चाहते हो उतना निशान लगा लें। तो यहाँ पे दोस्तों अट्ठाईस कमर थी, चौंतीस चेस्ट थी, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों हम रखेंगे अपना तीरा। तो दोस्तों इस साइज़ में हमारा बैक गला आठ इंच है, तो हम तीरे में से अपने तीन इंच घटा देंगे, बचेगा हमारा दस। दस का आधा हो गया दोस्तों पाँच। तो इस लाइन से आपको पाँच इंच इस तरीके से निशान लगाना है। ये हमारा तीरा कट हो जाएगा, बाजू का मार्जिन भी इसी में ऐड है। उसके बाद दोस्तों नीचे जो हम रखेंगे अपना फ्रंट, तो इस साइज में हम अपना फ्रंट रखेंगे सवा पाँच। तो इस तरीके से सवा पाँच का ऐसे निशान लगाना है। इस निशान को दोस्तों आप इस तरीके से मिला दें, ठीक है। देखिए दोनों निशानों को आप देख सकते हैं, यहाँ से मैं दिखाता हूँ आपको, हमने मिला दिया। मिलाने के बाद इस निशान को दोस्तों हम ऐसे करके फ्रंट का निशान लगा लेंगे। ये देखिए ये हमारा फ्रंट का निशान लग चुका है। तो ये निशान लगने के बाद अब दोस्तों हम लगा लेते हैं हमने गले ब्रॉड का। तो गला ब्रॉड इसमें जो रखेंगे हम दोस्तों वो तकरीबन हम रखेंगे पाँच इंच का, ठीक है। इस तरीके से हम पाँच इंच का निशान लगा लेते हैं, ठीक है। पाँच का आधा ढाई, ये हमारा निशान लग गया। गला डीप दोस्तों कितना हमारा गला डीप है दोस्तों इसके अंदर हमारा छः इंच का। तो इस तरीके तिरछे में सवा छः पे निशान लगाएंगे। और उसके बाद दोस्तों अब जब इसे कटिंग करेंगे तो हम एक पैर कम करके इस निशान को गोल गले की शेप दे देंगे इस तरीके से जैसे मैं दे रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ मिला देंगे। ये हमने इस तरीके से मिला दिया। अगर आपको गला ब्रॉड चाहिए तो आप इस पर मिला सकते हैं, ठीक है। आपके जितनी पट्टी चाहिए उस हिसाब से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं ऊपर वाले निशान पे मिला लेता हूँ, थोड़ा सा ब्रॉड हो जाएगा। ढाई इंच पे हम कटिंग कर देंगे तो साढ़े पाँच ब्रॉड बन जाएगा। तो हमने निशान लगा लिया। अब दोस्तों ध्यान से देखें, इस साइज़ में जो हम यहाँ डॉट की दूरी रखेंगे वो डॉट की दूरी होगी दोस्तों तकरीबन सवा तीन इंच की, ठीक है। यहाँ से हम सवा तीन पे ऐसे निशान लगाएंगे।
फिर उसके बाद दोस्तों डेढ़ इंच का ऐसे निशान लगा के आधा इंच ऊपर लेके यहाँ पे एक निशान आएगा। यहाँ पे दोस्तों डेढ़ इंच का निशान इधर लगेगा और ये निशान हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल सीधा, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में आपको एक निशान इधर लगा देना है, ये आपकी आर्म होल में जाएगा, ठीक है। ये निशान दोस्तों हमने लगा दिए। अब दोस्तों हमें लगाना है बेल्ट का निशान। आपको यहाँ पे कितनी बेल्ट चाहिए आपके कस्टमर को वो आपको देखना है। मान लीजिए आपको यहाँ पे बेल्ट चाहिए दो इंच चौड़ी, तो आप यहाँ पे तीन इंच पे कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे बेल्ट चाहिए पौने दो इंच की, तो आप सवा दो पे कटिंग कर सकते हैं। मतलब इस तरीके से आप एक इंच कम में कटिंग कर सकते हैं। इसका एक नाप भी होता है, बॉडी पे नाप लेते हो आपको कितना नापना है। तो दोस्तों इसमें मैं सीधा सिंपल इस तरीके से तीन इंच पे दोस्तों निशान लगा रहा हूँ, ठीक है। ये निशान लगाने के बाद इस निशान को हम जो है, जब हमारा ये निशान लग जाएगा तीन इंच पे, ठीक है, तो तीन इंच का दोस्तों एक निशान हम यहाँ पे लगा लेते हैं। तो दोस्तों आप ध्यान से देखेंगे, मैंने यहाँ पे जो निशान लगाया वो तीन इंच पे लगाया। कटिंग होने के बाद ढाई इंच का हमारी बेल्ट तैयार आ जाएगी। लेकिन हमें एक चीज़ का ध्यान और रखना होता है। मैं जैसे यहाँ निशान लगा देता हूँ, आप ध्यान से देखेंगे तो मैंने जैसे ही निशान लगा दिया। अब ये निशान लगने का दोस्तों बेल्ट में इतना दबेगा तो हमारी प्लेट के लिए मार्जिन बहुत कम रह जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना होता है, हम यहाँ बेल्ट को थोड़ी पतली कर देते हैं। मैं नीचे वाले निशान पर लेके चलूँगा तो मैं आधा इंच नीचे डाउन करके निशान लगा लेता हूँ, ठीक है। ये निशान हो गया, ये वाले को हम कट कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से हमें दे देना है राउंड, ठीक है। यहाँ पे हम बेल्ट का राउंड दे देंगे। देखिए ऐसे करके ये मैंने बेल्ट का राउंड दे दिया, ठीक है। अब राउंड देने के बाद यहाँ पे निशान हम लगा लेंगे इस तरीके से। इस वाले को दोस्तों इस साइड में ले जाएंगे डाउन और इसको ले जाएंगे हम अपनी मुड्ढे में, ठीक है। तो हमारी यहाँ पे चारों प्लेट क्रिएट हो चुकी हैं और ये वाले निशान पे दोस्तों हम कटिंग कर लेंगे। अब कटिंग किस तरीके से करनी है, सबसे पहले आप इसको देख लीजिए। अब दोस्तों आपके पास अगर कपड़ा ज़्यादा है तो आप इसे सीधा कट कर सकते हो, अगर बुकरम वाला आप बना रहे हो। लेकिन अगर आप गले वाला बना रहे हो मेरी तरह, तो हम सबसे पहले देखिए इसको सीधा कट करेंगे ऐसे। अब दोस्तों इधर वाली जो साइड है इसको हम इस तरीके से कट करेंगे, ठीक है। और यहाँ से दोस्तों हम करेंगे एक पैर डाउन। ये देखिए यहाँ से हम एक पैर डाउन कटिंग कर लेंगे, ये ध्यान रखना। ये डाउन करने के बाद अब दोस्तों इसको हम इस तरीके से कटिंग करेंगे और इसको बिल्कुल नीचे तक सीधा कटिंग कर लेंगे, ठीक है। सीधा कट करने के बाद दोस्तों हमारा ये फ्रंट वाला पल्ला कटिंग हो जाता है। अभी हमें बेल्ट अलग नहीं करनी, हम इसको ऐसे ही रखते हैं। इस वाली साइड को ऐसे उठाने के बाद दोस्तों यहाँ पे इसको इस तरीके से रखेंगे। रखने के बाद अभी blouse को हमें इस तरीके से रखना है, ठीक है। यहाँ पे इतना निकाल के रखना है, ये पट्टी जितना निशान लगाई बाहर होनी चाहिए। तो यहाँ रखने के बाद देखिए हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। अभी पहले हम गले का ब्रॉड नापेंगे, पाँच इंच का आधा ढाई, तो ये देखिए ढाई इंच पे हमारा ये यहाँ पे आ रहा है, यानी बिल्कुल ओके हमारा ये रख दिया हमने इसको। इस तरीके से आपको रखना है, ध्यान से देखिए। ये निशान पे हमने लगा दिया, ये हमारा ढाई इंच पे निशान आ रहा है जो हमने गला ब्रॉड पे कटिंग किया था, ठीक है। ये देखिए ढाई इंच, ठीक है, ये निशान पे ढाई आ रहा है, हल्का सा उन्नीस बीस होता है। तो ये निशान पे आपको बैक पल्ला कटिंग करना है। अब बैक पल्ला कटिंग तो आपको करना है, लेकिन आपको कितना कटिंग करना है वो सबसे मेन चीज़ है, ठीक है। क्योंकि हमारा यहाँ पे बेल्ट ऊपर जाएगी, साइड की प्लेट पड़ेगी, तो बैक आपको कितनी कटिंग करनी है तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। लंबाई आपकी तेरह है, ठीक है, इसमें से आधा इंच आपको घटा लेना है, ठीक है, तो आपका बचेगा साढ़े बारह। साढ़े बारह बैक पल्ला आपको तैयार चाहिए। तकरीबन आपको ये साढ़े तेरह इंच कटिंग करना है, ठीक है। आपका ऑटोमेटिक आधा इंच ऊपर जाएगा, आधा इंच नीचे कमर में दबाव होगा, क्योंकि हमारे blouse में बैक में बॉर्डर है, ठीक है। तो आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे सही हो जाएगा। तो मैं अब इसकी कटिंग करने के लिए देखिए क्या करता हूँ। सबसे पहले ये निशान हमने लगा दिया, इसके बाद इसको हम पहले ऐसे हटाएंगे निशान लगाने के बाद। अब यहाँ पे हम अपने गले का डीप का निशान लगाएंगे। यहाँ से गला डीप हमारा आठ, तो हम यहाँ पर सवा आठ पे निशान लगा लेंगे ऐसे। गला आपको कितना ब्रॉड चाहिए नीचे से उतना निशान लगा लें। और उसके बाद दोस्तों इसको हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। ये निशान लगने के बाद दोस्तों इस पर करेंगे हम इसकी कटिंग। ध्यान से देखें, इस तरीके से हमें गल गले की कटिंग करनी है। अगर आपको बुकरम वाला गला चाहिए तो मैं आपको बता चुका हूँ, आपको ये काटने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन काफ़ी लोग पाइपिंग या पट्टी वाला पसंद करते हैं, तो उनके लिए ऐसे ही कटिंग करनी है। अब देखिए blouse को आपको वैसे लेके आना है, यहाँ रख देना है, यहाँ मिलाकर ये मिला के रख दिया। ये लाइन आपकी बिल्कुल बाहर आनी चाहिए। ये देखिए जो आपकी पट्टी वाली है ये बिल्कुल बाहर आनी चाहिए इस तरीके से। अब करेंगे दोस्तों इसे कटिंग। तो पहले सीधा कट कर लेते हैं, ये कपड़ा हमारा बच जाएगा इतना। अब इसको दोस्तों डाउन में कटिंग करते हैं। देखिए इस तरीके से बैक पल्ला हमें तकरीबन तकरीबन पौना इंच से एक सूत इसे बढ़ा के दोस्तों कटिंग करना है और यहाँ पे ला के इसको मिला के कटिंग कर देना है। ये हमारा बैक पल्ला कटिंग हो गया। अब दोस्तों इसको हम सीधा कट करेंगे। तकरीबन इस लाइन तक कट करने के बाद अब दोस्तों हम इसको अभी हटा देते हैं। मैंने आपको अभी लंबाई का बता दिया था कि हमारी blouse की लंबाई है तेरह इंच, तो हमारा बैक पल्ला आएगा साढ़े बारह। साढ़े बारह बैक पल्ला है तो हम साढ़े तेरह पे निशान लगा लेंगे क्योंकि हमारा मार्जिन भी जाएगा। अब इसको हम बिल्कुल सीधा दोस्तों कट कर लेंगे इस तरीके से निशान लगाकर। ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया। कितना कपड़ा कटिंग करा दोस्तों, साढ़े तेरह इंच, ठीक है। अब ये साढ़े तेरह जो हमने कटिंग किया है, यहाँ से अब हमारे लगा लेंगे अपनी डॉट लेंथ का निशान। डॉट लेंथ दोस्तों हमारी जैसे नौ इंच पे तो हम साढ़े नौ पे निशान लगाएंगे। ब्रॉड आप यहाँ पे अपने हिसाब से रख सकते हो, मैं साढ़े तीन पे रख लेता हूँ, ठीक है। ये निशान दोस्तों हमारा यहाँ पर प्लेट का क्रिएट हो गया। देखिए अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा अच्छी तरीके से जो है निशान लग चुका है। इसको हम अलग रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम अपना फ्रंट वाला हिस्सा आपको समझा देते हैं। फ्रंट वाले हिस्से में अब आपको क्या करना है, तो सबसे पहले तो हम फ्रंट में इस तरीके से हल्का हल्का कैंची से ऐसे करेंगे तो हमारी दूसरी तरफ प्लेट का निशान आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए हमारी दूसरी तरफ प्लेट का निशान आ गया। इसको हम ऐसे करके निशान लगा लेंगे।
अब दोस्तों निशान लगाने के बाद अब दोस्तों जहाँ जहाँ आपको प्लेट डालनी है वहाँ पे लगा लेंगे कट। जैसे एक कट हमारा ये हो गया, दूसरा कट हमारा ये हो गया, तीसरा हमारा मुड्ढे वाला हो गया, चौथा साइड वाली प्लेट का हो गया, ठीक है। अब चौथा कट हमारा ये प्लेट का आएगा, लेकिन उससे पहले हम अपनी बेल्ट कटिंग करेंगे। तो देखिए मैं दोस्तों यहाँ पे बेल्ट कटिंग करने जा रहा हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों हमें बेल्ट कटिंग करनी है। दोस्तों यहाँ पे हमारी देखिए बेल्ट कटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर आप एक कट लगा लेंगे, ठीक है। ये कट लगाने के बाद कितनी गहरी प्लेट आपको यहाँ पे डालनी है प्लेट, तो तकरीबन आप यहाँ पर पौना इंच की प्लेट डाल दो, ठीक है। यहाँ पे पौना इंच की प्लेट डाल दो और इसको इस तरीके से मिलाकर ऐसे कट कर लो। अभी कैसे स्टिच होगा आपको सब कुछ बता दिया जाएगा। अब यहाँ पर तकरीबन हमने डेढ़ इंच के आसपास हमारी प्लेट आ जाएगी। तो इधर साइड से बेल्ट को आप डेढ़ इंच से एक पैर कम करके दोस्तों इसको कटिंग कर लो, क्योंकि जब प्लेट डलेगी ये मार्जिन कम हो जाएगा तो आपका ये ऑटोमेटिक मिल के आ जाएगा। तो ये हमारी यहाँ पे बेल्ट कटिंग होगी, तुरपाई का मार्जिन इसी में है और यहाँ पे हमारी ये कटिंग हो गई। अब इसको ऐसे करके हर कट पे दोस्तों आप इसको सीधा भी मार्क कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको मार्क करके दिखा देता हूँ। देखिए ऐसे ऐसे एक आपका इधर आएगा और एक आपका यहाँ पे सीधे में आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा फ्रंट बेल्ट वाला हिस्सा और बैक वाला कटिंग हो चुका है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ आपको अमीना बुटीक पेपर कटिंग्स के बारे में। तो जो लोग Blouse Cutting करना नहीं जानते, स्टिचिंग कर लेते हैं, उनके लिए दोस्तों अमीना बुटीक ने बनाया है ये पेपर कटिंग्स। तो आपको इसमें जो साइज़ मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए तीस चेस्ट साइज़, बत्तीस चेस्ट साइज़, यहाँ पर आपका चौंतीस चेस्ट साइज़, ये देखिए छत्तीस, अड़तीस, चालीस और ये बयालीस। तो आपको इसमें टोटल सेवन साइज़ मिल जाते हैं, जिसकी प्राइस है दोस्तों एक हज़ार रुपये। इसमें आप बहुत आराम से दोस्तों अपने blouse को कटिंग कर सकते हो इसे रख के, और बहुत आराम से दोस्तों हमारी वीडियो देख के आप इसे बना सकते हो। तो इससे आपकी फिटिंग बहुत बढ़िया आएगी। तो यहाँ पे आप देखिए इस तरीके के दोस्तों हमारा ब्राउन पेपर में पेपर कटिंग्स हैं जो आपको इस तरीके के लिफाफे में दोस्तों आपको मिल जाता है। तो इसके अंदर ये जो आपका जो पैकेट है सेवन साइज़ वाला, ये आपको मिलेगा दोस्तों एक हज़ार रुपये का। इसी में हमारा एक छोटा साइज़ है जिसकी कीमत है दोस्तों, ये कटोरी वाला है, इसमें बत्तीस छत्तीस चालीस साइज़ आता है, ये आपको मिल जाएगा छः सौ रुपये का। तो जिस किसी को भी चाहिए ऊपर दिए गए नंबर पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो बाजू कटिंग करने के लिए इसको देखिए हम ऐसे फोल्ड करेंगे। ऐसे फोल्ड करने के बाद यहाँ पे प्रेस लगा लें। मैं यहाँ पे जस्ट नाखून लगा देता हूँ और यहाँ पर इस तरीके से एक निशान लगाएंगे, ठीक है। बाजू की लंबाई है दोस्तों पाँच इंच, साढ़े दस इंच की इसकी गोलाई है। तो यहाँ पे साढ़े दस तो नाप लिख लेते हैं दोस्तों हम अपनी बाजू की मोरी का, और पाँच इंच की लंबाई है तो हम यहाँ पर देखिए पाँच है तो साढ़े पाँच का ऐसे निशान लगाएंगे, एक निशान साढ़े तीन पे लगाएंगे। ये हो गया बाजू आर्मो लेंथ, और इसको इस तरीके से सीधा करेंगे।
दोस्तों यहाँ पे जो हमारा नाप आएगा वो आएगा साढ़े छः इंच, ठीक है, इस साइज़ में। और साढ़े दस है तो साढ़े दस का आधा सवा पाँच हमें निशान लगाना है। और इस साइड से दोस्तों आपको इस तरीके से निशान लगा लेना है, ठीक है। ये निशान लगाने के बाद हम करेंगे इसकी कटिंग। तो यहाँ पे देखिए करेंगे एक आधा इंच के हिसाब से कटिंग, क्योंकि हमें पलटना है। और इस साइड से दोस्तों कर देंगे इस तरीके से कटिंग, जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ। अगर आपसे कटिंग नहीं आती तो आप डायरेक्ट निशान लगा सकते हैं, नहीं तो हमारी बहुत बाजू की स्पेशल वीडियो भी है, उसके हिसाब से देख के कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे एक कट कर देंगे, एक हमारा कट यहाँ पर आएगा, एक कट दोस्तों हमारा यहाँ पे आता है तुरपाई उसका पलटने का। अब इसको दोस्तों ओपन करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम अपने फ्रंट को कटिंग कर लेंगे। ध्यान से देखो, इस तरीके से अपने फ्रंट को कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे तो हमारा अच्छी तरीके से Blouse Cutting हो चुका है। मैं यहाँ पे कट भी लगा लेता हूँ, इससे पता लगेगा हमारा ये फ्रंट वाला हिस्सा है, ठीक है। अब हम अस्तर को कपड़े पे कैसे कटिंग करेंगे, सबसे मेन चीज़ यही है। तो चलिए दोस्तों ये चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए हमारे पास कपड़ा है, इसे मैंने पहले प्रेस कर लिया था। इसके अंदर सबसे पहले तो हम देखेंगे सीधा उल्टा, ठीक है। इसको हमें पहचानना है सीधा उल्टा। तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, जो आपका हिस्सा आपको लगेगा सीधा है उस हिसाब से बनाना। अब दोस्तों ये हिस्सा हमारा सीधा है, इसको हम ऐसे फोल्ड करके अंदर की तरफ रखेंगे। देखिए ऐसे करेंगे फोल्ड और इसको अंदर की तरफ रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों प्रेस लगा देंगे। अब प्रेस लगाने का दोस्तों सबसे पहले जो हमें पल्ला कटिंग करना है वो करना बैक वाला। तो अभी पल्ला कटिंग आपको करना नहीं है, बस इसको रख लेना है। जैसे मैंने इसको इस तरीके से रख लिया, ठीक है, इसको ऐसे रख लिया। अब जो हमारा फ्रंट वाला पल्ला है दोस्तों इसको हम रखेंगे इस साइड में ऐसे, ये देखिए ऐसे, जिससे कि blouse इजी निकल जाए, ठीक है। ये रख लिया। ये वाला जो हिस्सा है दोस्तों इसको हम ऐसे रख लेंगे, ठीक है। अब दोस्तों इस इतने हिस्से को तो कर लेंगे हम कटिंग। तो कटिंग कैसे होगा ध्यान से देखें, तकरीबन फिक्स बिल्कुल कटिंग मत करना, एक पैर छोड़ते हुए आपको पूरा Blouse Cutting कर लेना है। मैं इसी तरीके से करता हूँ, वही चीज़ सिखा रहा हूँ मैं आपको। हर मास्टर का एक अलग तरीका होता है, तो आप मेरे तरीके से करें तो इसी तरीके से दोस्तों कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको कटिंग कर लिया, इसको फोल्ड करके अलग रख देते हैं। अब दोस्तों कटिंग करते हैं हम अपना ये वाला हिस्सा। तो यहाँ भी एक इंच का एक पैर का मार्जिन लेते हुए आप इसे कटिंग करेंगे, फिर इसे नीचे कटिंग कर लेंगे, ठीक है। इस साइड से भी दोस्तों आपको कटिंग करना है। और ये देखिए दोस्तों बिल्कुल एक पैर के मार्जिन से आपको यहाँ पे कटिंग कर लेना है। तो ये हिस्सा कटिंग हो गया। जो साइड वाला हिस्सा बचा है इसको भी हम इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा ये देखिए कपड़ा बचा इतना, ये हमारी कटिंग हो चुकी है। अब बची हमारी बेल्ट। तो दोस्तों इसको भी ऐसे कट करेंगे।
ये दोस्तों हमारे यहाँ पे बेल्ट पूरी कटिंग हो चुकी है, ठीक है। ये हमारा पूरा बेल्ट और ये हमारा बैक। बची दोस्तों हमारी बाजू। तो बाजू के लिए हमारे पास ये कपड़ा बचा है, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, बाजू को लेना है और नापना है क्या ये हमारा बॉर्डर पूरा हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों बॉर्डर पूरा नहीं हो रहा, तो ऐसी जगह पे हम क्या करते हैं, हमें बिल्कुल इसका सेंटर लेना होता है। तो हम इसको ऐसे पकड़ेंगे, नापेंगे दोस्तों, ये आ रहा है तेरह, तेरह का आ रहा साढ़े छः पे निशान लगाएंगे। इसका जो सेंटर वाला हिस्सा है उसको ऐसे रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों एक एक पैर छोड़ते हुए इसको कटिंग कर लेंगे। अब जो साइड में हमारे पास ये कपड़ा बच रहा है जितना जितना कम, यहाँ से दोस्तों इससे पहले कटिंग कर लेंगे। अब इसको हम इस तरीके से दोस्तों, ये हमारे पास जो कपड़ा बच रहा है ना, इसको हमें इस तरीके से रखना है, ठीक है, मार्जिन साइज ऐड करके, और यहाँ पर दोस्तों इसको कर लेना कटिंग। ये कटिंग हो गया। दूसरी साइड में दोस्तों आपको ऐसे उठाना है, दूसरी साइड वाले में भी आपको इसी तरीके से रख लेना है इसको, कपड़े को रखने का दोस्तों इसको भी हम कटिंग कर लेंगे। ध्यान से देखें तो दोस्तों इस तरीके से जो है हमारा पूरा अस्तर वाला Blouse Cutting हो जाता है। लेकिन इसको स्टिचिंग कैसे करना है ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दो, दोस्तों इसका जो नेक्स्ट पार्ट आएगा इसकी स्टिचिंग के ऊपर आएगा। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें ज़रूर बताएं। अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम लगती है, कुछ समझ में नहीं आता तो नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो दोस्तों इसकी स्टिचिंग के ऊपर है कि अस्तर वाले इस blouse को कैसे आप बनाएंगे, तो सब कुछ आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों के साथ चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।